नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। इस खास प्रोग्राम पर्दाफाश में आपका स्वागत है। पर्दाफाश में आज बात होगी एक ऐसी खबर की जिसको जानकर आप भी चौंक जाएंगे। बताएंगे कि आखिर क्यों तीन साधुओं की बेरहमी से पिटाई कर दी गई। Meerut से आया हैरान करने वाला मामला, तीन साधुओं की बेरहमी से की गई पिटाई, हनुमान चालीसा न पढ़ने पर बनाया बंधक, मामले में पुलिस का तगड़ा एक्शन जारी। देश के अलग-अलग राज्यों से कई बार साधुओं के साथ मारपीट की खबर सामने आती है। हालांकि मामले की जांच के बाद सच्चाई सामने आती है। अभी तो ताजा खबर सामने आई है, वो यूपी से है। साधुओं पर हुए हमले की खबर को लेकर दो तरह की बातें सामने आ रही हैं। सबसे पहले आपको टीवी नाइन पर चलाई गई इस खबर को दिखाते हैं। यहाँ हेडलाइन दिया गया है कि हम मुस्लिम नहीं हिंदू हैं। गायत्री मंत्र हनुमान चालीसा पढ़ी लेकिन नहीं दिखा पाए आईडी, साधुओं की बेरहमी से पिटाई। यानी टीवी नाइन की रिपोर्ट के मुताबिक इन साधुओं ने गायत्री मंत्र हनुमान चालीसा पढ़ा लेकिन आईडी कार्ड नहीं दिखा पाए, जिसकी वजह से इनकी पिटाई की गई। लेकिन हिंदुस्तान की रिपोर्ट कुछ और कहती है, वो भी आपको आगे बताएंगे, लेकिन सबसे पहले पूरी खबर जान लेते हैं। दरअसल Uttar Pradesh के Meerut में एक हैरान करने वाली घटना सामने आई। यहाँ राह चलते तीन साधुओं को मुस्लिम समझकर कुछ लोगों ने बंधक बना लिया, ऐसा कहा जा रहा है। उन्हें बच्चा चोर कहकर उनकी खूब पिटाई कर दी गई। आरोपियों ने पहले साधुओं से गायत्री मंत्र पढ़वाया, इसके बाद हनुमान चालीसा भी पढ़वाया, इसके बाद उनसे आधार कार्ड दिखाने को कहा। जब साधु आधार कार्ड नहीं दिखा पाए तो लोगों ने उन्हें बच्चा चोर बोलकर मारपीट करना शुरू कर दिया। घटना की जानकारी होने पर पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। वहीं पुलिस ने साधुओं के बयान के आधार पर आरोपियों के खिलाफ केस भी दर्ज कर लिया। यह वारदात Meerut के सिलाड़ी गेट थाना क्षेत्र में Prahlad Nagar की है। पुलिस के मुताबिक तीनों साधु भिक्षा मांगने निकले थे। Prahlad Nagar में इन साधुओं को मुस्लिम समझकर कुछ लोगों ने रोका। मौके पर उनसे गायत्री मंत्र और हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए बोला गया। इसमें साधु पास हो गए तो उनसे आधार कार्ड मांगा गया। यहीं पर साधु चूक गए। केवल आधार कार्ड न होने की वजह से आरोपियों ने उन्हें बच्चा चोर कहकर उनकी पिटाई शुरू कर दी। इसके बाद आरोपियों के साथ अन्य लोगों ने भी साधुओं के साथ मारपीट की। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपियों से साधुओं को मुक्त कराया। इसके बाद थाने ले गई, वहां ले जाकर उनसे पूछताछ की गई। इसमें पता चला कि तीनों साधु हरियाणा के रहने वाले हैं। पुलिस ने उनके बताए पते का तत्काल सत्यापन कराया। इसमें उनकी पहचान सही पाई गई। इसके बाद पुलिस ने साधुओं के बयान के आधार पर आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया। पुलिस की पूछताछ में साधुओं ने बताया कि जब आरोपी उनसे मारपीट कर रहे थे तब वो खुद को निर्दोष बता रहे थे।
उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन आरोपी उनकी बात सुनने को तैयार नहीं थे। आरोपियों ने उनके ऊपर बच्चा चोर का आरोप लगाया और लात घूंसे बरसाते रहे। उस समय तो पुलिस ने जरूरी पूछताछ के बाद साधुओं को जाने दिया, लेकिन मामला social media में ट्रेंड करने लगा। देखते ही देखते इस घटना पर पुलिस मुख्यालय ने भी संज्ञान ले लिया। इसके बाद हरकत में आई पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। अब पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ शांति भंग की धाराओं में केस दर्ज करते हुए उनकी तलाश भी शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक तीनों साधु जधाबधरी यमुनानगर के रहने वाले हैं। अब आपको बताते हैं कि हिंदुस्तान में इस खबर को कैसे और किस हेडलाइन के साथ प्रकाशित किया गया है। यहाँ खबर की हेडलाइन है, हनुमान चालीसा ना सुना पाने पर तीन साधुओं की पिटाई, पुलिस ने हरियाणा से सत्यापन कराया, सीसीटीवी खंगाल रही। इसके अनुसार साधुओं ने हनुमान चालीसा नहीं सुनाया, जिसके बाद उनकी पिटाई की गई। खैर, जैसे तैसे जांच मामले में आगे बढ़ रही है और धीरे-धीरे मामले का खुलासा होगा, लेकिन जिस तरह से लोगों ने कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश की है वो कहीं से भी सही नहीं है और इस पर एक्शन लेने की भी जरूरत। वहीं साधुओं की पिटाई के मामले में पुलिस ने तीनों का हरियाणा से सत्यापन कराया है तो उनके नाम पते सही पाए गए। अब पिटाई करने वालों के खिलाफ एक्शन की तैयारी है। आरोपी की पहचान के लिए सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली जा रही है। बताया जा रहा है कि स्थानीय लोगों को कुछ शक हुआ और इन तीनों को मंदिर के पास रोक लिया गया। पहले इनसे हनुमान चालीसा सुनाने को कहा गया, लेकिन कोई भी हनुमान चालीसा नहीं सुना पाया। इसके बाद धर्म को लेकर सवाल पूछे गए, लेकिन कोई सही जवाब नहीं दे पाया। संदिग्ध बताकर इन तीनों को बंधक बनाकर लोगों ने पिटाई कर दी। पुलिस मौके पर पहुंची और तीनों को हिरासत में लिया। पब्लिक ने पुलिस के सामने पूछताछ और सामान की जांच की। एक युवक ने अपना नाम सुनील बताया। उसके पास से बरामद आधार कार्ड पर नाम समीर लिखा था। दूसरे का नाम गौरव था, जबकि उसके पास से जिस नाम का आधार कार्ड बरामद हुआ वो 12 साल के बच्चे का था। तीसरे युवक ने नाम गोपीनाथ बताया, लेकिन उसके पास आधार कार्ड ही नहीं था, जिसके बाद मामले ने और ज्यादा तूल पकड़ लिया। फिलहाल मामले की जांच की जा रही है। वहीं पिटने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। एसपी सिटी Meerut Ayush Vikram Singh ने बताया कि लोगों ने साधुओं को पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने जब इस मामले की जांच की तो हकीकत सामने आ गई। ये तीनों साधु नाथ संप्रदाय से जुड़े हैं, जिन्हें जांच के बाद बाइज्जत रवाना कर दिया गया। वहीं मामले में मुकदमा दर्ज करने की तैयारी की जा रही है। पिटाई करने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। इस मामले में अन्य कई लोगों को और गिरफ्तार किया जा सकता है। नाथ संप्रदाय के साधुओं की पिटाई को लेकर Meerut से लेकर शासन तक हड़कंप का माहौल है। मामले की बारीकी से जांच भी की जा रही है। लेकिन इन सब के बीच गौर करने वाली बात यह भी है कि इस तरह का ये कोई पहला मामला नहीं है जहां साधुओं के साथ मारपीट की खबर सामने आई हो। 13 जनवरी 2024 की बात है। बंगाल में तीन साधुओं की पिटाई का मामला सामने आया था। दरअसल मकर संक्रांति के मौके पर बंगाल के गंगा सागर में स्नान करने जा रहे यूपी के तीन साधुओं को भीड़ ने निर्वस्त्र कर पूरी तरह से पीटा।
कुछ स्थानीय लोगों ने मौके पर पहुंचकर पुलिस की मदद से साधुओं की भीड़ से जान बचाई। इंटरनेट मीडिया पर पिटाई का घटना भी तेजी से वायरल हुआ। वीडियो में तीनों साधु हाथ जोड़कर भीड़ से जान बख्शने की गुहार लगाते देखे गए। भीड़ उन्हें पीटते हुए नजर आई। इसी बीच साधु के कपड़े भी खींच लिए जाते थे, जिससे वो निवस्त्र हो गए। भीड़ में शामिल कुछ लोग साधु का बाल खींचते हुए भी दिखे। पुरुलिया जिला पुलिस ने साधुओं की पिटाई के मामले में 12 लोगों को गिरफ्तार किया था। पकड़े गए लोगों पर बच्चा चोरी की अफवाह फैलाकर साधुओं को घेरकर उन पर हमला करने का आरोप था। घटना पुरुलिया जिले के काशीपुर क्षेत्र के गौरांगडीह गांव की बताई गई। घटना से आहत साधुओं ने अपनी गंगा सागर यात्रा स्थगित कर दी और वापस लौटने लगे थे। घटना सामने आने के बाद भाजपा ममता सरकार पर पूरी तरह से हमलावर हो गई थी। भाजपा ने इस घटना की तुलना वर्ष 2020 में महाराष्ट्र के पालघर में साधुओं को पीट पीट कर मार डाले जाने की खबर से की। पुरुलिया के भाजपा सांसद ज्योति मौर्य सिंह महतो साधुओं को साथ लेकर निकल गए। यूपी बॉर्डर तक पहुंचने के दौरान में धनबाद सर्किट हाउस पहुंचे और पुरुलिया सांसद ज्योति मौर्य महतो ने कहा कि बंगाल में कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है। उन्होंने आरोप लगाया था कि पुलिस अपनी पीठ थपथपाने में जुटी है, जो निर्दोष हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया और जिन्होंने निवस्त्र कर साधुओं की पिटाई की उन्हें छोड़ दिया गया। साधुओं को थाने में 24 घंटे से अधिक समय तक बैठा के रखा गया। सूचना मिलने पर जब सांसद अपने कार्यकर्ताओं के साथ पहुंचे तो पुलिस वाले थाने के पिछले दरवाजे से साधुओं को ले जाने लगे। किसी तरह सांसद उन्हें घर अपने साथ लेकर आए। वहीं 31 जनवरी 2023 की खबर है जो बिहार से सामने आई और सबको चौंका दिया था। बिहार के नवादा जिले में साधु के भेष में भीख मांग रहे छह लोगों की लोगों ने वहां पर मिलकर पिटाई कर दी। मामला अकबर नगर थाना क्षेत्र के चातर गांव का था। जानकारी के मुताबिक सभी आरोपी मुस्लिम हैं और वे साधु का भेष बनाकर यहां भीख मांग रहे थे। लोगों को जब शक हुआ तो उनसे पूछताछ की गई। पता चला कि वे लोग पैसे कमाने के लिए भीख मांग रहे। लोगों ने उन्हें पकड़कर पीटना शुरू कर दिया। इसी बीच हिंदू संगठनों के कुछ लोग भी वहां पहुंच गए और उन्होंने तुरंत पुलिस को इसकी सूचना दे दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। बजरंग दल के नेता जितेंद्र उर्फ जीतू ने कहा कि इन लोगों ने साधु का वेश धारण करके हमारी आस्था के साथ खिलवाड़ किया है, इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। फिर बताया गया कि इलाके में 25 से 30 ऐसे लोग नकली साधु बनकर भीख मांगकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। गांव वालों ने पुलिस से मांग की कि ऐसे लोगों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए। तो इस तरह के से अलग-अलग राज्यों से कई हैरान करने वाली खबर सामने आती है, जिसमें जांच के बाद चौंकाने वाले खुलासे भी होते हैं। पर्दाफाश में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.